आप सभी को नमस्कार आज आज हम फिर से आपको जो की इनोवा हाइक्रोस का जी एक्स जो लेटेस्ट वेरियंट है जी एक्स मोडल है तो इसमें आज मोडिविकेशन होने वाला जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रंट से इसका भी नंबर प्लेट भी नहीं है मतलब फोरूम से मुझे लगता है कलपर सोई निकलिये और सीधा आई है स्वानमोन कारेश सेस्रीज पे मोडिविकेशन होने तो फ्रंट से लुक को इनहेंस करने के लिए यहाँ पर डियारेल जो है वो लगाया जाएंगे यह देखेंगे यह डमी आती आपको इस पर डियारे भी लगने वाला क्योंकि वाइड कलर की गारी है लेक का कॉम्बेनेशन काफी अच्छा रहने वाला है तो इसमें अभी आर्क भी लगाने वाले यहां पर देखेंगे तो फेंडर का फिटिंग कर दिया गया लोवर विंडो गारनी जो है च्छेपीस वाला फिटिंग हो रह वाला है मैं सीधा सीधा बात करों तो पूरा काम बेश्टू टॉप होने वाला है इसमें वेक साइट से मैं लेके आओ तुछ बताओं आपको यहां पर देखेंगे तो यह पूरा सीड जो है फैबरीक में रहने वाला सीट कवर फिटिंग होने वाला ट्रे जो है यह लगा वाला है पीछे डमी टेल लाइट भी देख सकते हैं यहां से छोड के देती है और हम डमी टेल लाइट में यह कपलर आराम से लगा के इसको फिटिंग कर देते हैं यहां पर रिफ्लेक्टर लाइट जो है यह लगाया जाएंगे तो इस इनोवा हाई क्रॉज जो की जी एक् अब देखेंगे इंटेर्यर जो है कुछ ऐसा आपको मिलता है सीट कवर फैबरिक में आपको मिलता है इसमें अभी हम जो रेग जीन में सीट कवर जो है बकट फिटिंग में वह उस्टिंग करने वाले हैं तो आप बने रही ए वीडियो में ब्लैक्व्टी डेंपिंग कर द और इसमें जो भी काम हुआ है सारा next level का काम हुआ है मैं आपको बता हूँ यहां पे तो यह गो और भार 新 mail लगा दियें इनोब बर्न युक्रोम लगा और गया इनोबा बोनने लेटर जो है इसमें लगा दिये पर मेरा मानना होता है कि आप projector light लगाओ क्योंकि जरुरूरत की चीजे है वो आगे कि तरह बढ़ते हैं तो यहां पर यह वील आर्च जो है यह नट के थूरू इसमें वील आर्च जो है इसमें fitting कर दिये गए हैं तो यहां पर देखेंगे वील आर्च का हो गया है काम आपका और यहां पर देखेंगे तो यह फेंदर जो विंडर लगा दिए गए हैं यहां पर आपका लोओर विंडो गार्णी कर दिएटा यह लगा दिए घ्रा गया ञता है इसमें डंपिंग किया यह है आपका जो है बाहर की नुवाई से अंदर नहीं आने देता है काफी अच्छा है दोर वाइजर की बात करूं तो दोर वाइजर इसमें लगा दिये गया है रूफ रेल जो है फुल एल्मूनियम का जीरो टू जीरो जो की प्रोपर हाई क्रोस के लिए बना है वह इसमें लगा लगा करको, यहां लगा दिये गए है मैं लेकर आएक की तरफ तो ऐसमें लाइक चेक करवाने वाला हूं अब आपको ले करे आता हूं जो तो यहां पर आपका वेलकम लाइट मिल जाता है और यह जीरो टूजीरो फुट्रेस्ट बात करूं इसमें मैट की तो मैट एक नंबर फिटिंग के साथ जो की एफएस ब्रांड में इससे ओपर मैट तो कोई होता नहीं है इस फिटिंग में यहां पर लगा दिये गये हैं टै साथ लिखा हुआ ठोल को की तो शीट कोवर जो है प्रोपर बकेट स्टींग में आप देख सेकते डवल स्टिचिंग में यहां पर आपको हाइक्रोस लिखा हुआ प्रोपर जो है यह मिल जाता है बैजिंग के साथ और डवल स्टिचिंग के साथ इसको finally complete किया गया है यहां सब्सक्राइब पर बनाने में आपको दिखा जेता हूं तो यहाँ मिलाथ सेडो लाइट वेलकोm provide the GFX मैठ और पूरा।ッ सेेडों रही सेडोर में यहाँ पर मिल जाता है। ताकि इसे की वरेंटी हो और यहां काफी एनर्जी देता है क्योंकि हम लोग ब्रांड की लेवल पर काम करते हैं ब्रांड बनाने में तो बहुत मेहनत लगता है क्वालिटी से कंपरमाईज बिल्कुल ही नहीं करना पड़ता है तब ही जो है रिस्पॉंस कुछ ऐसा निकल के आता है मैं थोड्रों की फीटिंग क करोल बाग मैं अपना नंबर आपको बता दे रहा हूं तो डिस्प्ले पे नंबर सो होता हुआ आपको मिलेगा आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं मिलते हैं फिर किसी इसी तरह इनोवा हाई क्रोस के साथ तब तक के लिए नमस्कार आज एक सौर्ड वीडियो